Inverter का connection करना बिल्कुल आसान है। ये inverter का सामने वाला है, ये inverter का पीछे का हिस्सा और ये battery है। वीडियो को पूरा देखना, पूरी जानकारी इसमें आपको दी जाएगी। ये battery का मेन है और ये चार्जिंग को दिखा रहा है। दो बत्तियां जले। Inverter का सामने का भाग और ये बटन ऑन ऑफ का है। एक बार दबाओगे तो ऑन हो जाएगा, दूसरी बार में ऑफ हो जाएगा। और सामने की तरफ ही 5 बत्तियां हैं और 5 बत्तियों का अपना अपना महत्व है। ये मेन लाइन का है, जब लाइट आती है तो ये बल्ब सा जल जाता है। और ये चार्जिंग का है, अगर inverter चार्ज हो रहा है तो ये लप झप वाली बत्ती जलती है और बैकअप लेता है तो वो जलती है। और जब लो battery होती है तो ये वाली जलती है। और लो battery होने पर पीपी की आवाज़ आती है और ओवरलोड होता है। अगर ज़्यादा वोल्टेज ले रहा है inverter पर से ज़्यादा लोड चला रखा है तो ये ओवरलोड वाली बत्ती जलेगी। अब हम चलते हैं inverter के पीछे की ओर। पीछे की तरफ ये पंखा है जो घूमता रहता है, गर्म हवा को बाहर निकालता है। और ये मेन वायर है जिसको बोर्ड में लगा देते हैं और चार्जिंग होती रहती है inverter की। Inverter को चार्ज करने वाला वायर है मेन वायर। फिर इसके बाद में दो वायर और है, काला और लाल। तो जो काला वायर है ये माइनस का है और लाल वायर प्लस का है। प्लस वाले वायर को battery के प्लस टर्मिनल से जोड़ देते हैं और माइनस वाले को माइनस वाले टर्मिनल से जोड़ देते हैं। इस तरह से inverter सेट हो जाता है। अब पीछे की तरफ ये 5 पिन सॉकेट है। अब इसमें हम कुछ भी पंखा, कूलर कुछ भी लगा करके, हम बल्ब लगा करके चला सकते हैं। अब यहाँ पर 5 पिन लगा रखा है, इसमें से एक तार लगा रखा है क्योंकि घर की फिटिंग हुई है इसलिए एक ही फेस निकाल रखा है और अर्थ हमने जो मेन लाइन है उसका ले रखा है। अगर आपके मकान में फिटिंग नहीं है तो आप दोनों तार पीछे से निकाल सकते हैं और चला सकते हैं या डायरेक्ट भी इसमें पंखे को लगा सकते हैं।
और पीछे की तरफ ये 3 बटन और है, एक पुश का है और ये नॉर्मल और यूपीएस। और जैसे इस Inverter में है उसी तरह से आपको Inverter को सेट करके रखना है। इसको नॉर्मल पे रखना है और उसको अप पे रखना है, ICHC पे रखना है, तब आपका Inverter सही से चलेगा और चार्जिंग भी होगा। यहाँ से चार्जिंग बंद हो जाती है। Inverter को अच्छी तरह से सेट कर लेते हैं। ये battery है और ये battery के जो 6 सेक्शन वाली battery है। इस तरह से जैसी भी आपके पास में सुविधा हो उसके अनुसार Inverter को सेट कर ले, रख ले। और यहाँ पर देखिए जो बल्ब जल रहा है उससे पता चल रहा है कि मेन लाइन चालू है, यानी कि Inverter में लाइट आ रही है। और जो चार्जिंग वाला दिखाता है कि चार्जिंग हो रही है। अब यहाँ पर ये battery है और battery को हमने सेट कर लिया है। प्लस वाले को प्लस में जोड़ना है और माइनस वाले को माइनस में जोड़ना है। और ये सॉकेट है, 5 पिन सॉकेट, इस पे हमें प्लग लगा करके इसको आउटपुट ले लेना है। और ये Inverter लगाने का आसान तरीका आपने देख लिया, किस तरह से Inverter का कनेक्शन किया जाता है। अगर आपके मकान में लाइट फिटिंग हो रही है पहले से और आपको Inverter का कनेक्शन लेना है उसमें, तो उसके लिए आपको अर्थ और फेस दो तार होते हैं, उनकी पहचान करनी होगी, कौन सा तार अर्थ का है और कौन सा फेस का है। फेस वाले तार को हटाना है और उसकी जगह पर Inverter का तार लगाना है। अगर आपकी समझ में नहीं आता है, क्योंकि हर बोर्ड पर Inverter का तार देना होता है, उसके लिए आपको पूरी मेहनत करनी पड़ेगी। और पूरी मेहनत करने के साथ साथ अर्थ और फेस के तार की पहचान करना भी बहुत ज़रूरी होती है।
अगर आपसे अर्थ और फेस का तार पहचान करने में नहीं आ रही तो आप इलेक्ट्रीशियन को बुलाएं और उसको बुला कर के जितना उसका मेहनत मजदूरी लगती है 1000-1500 वो उसको दे और उससे लाइट फिटिंग के अंदर inverter का कनेक्शन करवाएं। अगर लाइट फिटिंग का कनेक्शन नहीं है, डायरेक्ट है, तो उसमें आप आसानी से inverter लगा सकते हैं, उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अर्थ फेस का कोई चक्कर नहीं है, दोनों के दोनों तार inverter में लग जाते हैं। तो आप इस बात का विशेष ध्यान रखें, अगर आपको लाइट फिटिंग मकान के अंदर हो रखी है पहले से तो आपको इलेक्ट्रीशियन ही बुलाना होगा, क्योंकि उसमें पूरी मेहनत करनी पड़ती है और इलेक्ट्रीशियन के पास में पूरे औजार होते हैं जिसके ज़रिए वो हर बोर्ड में inverter के वायर का कनेक्शन दे देता है। अगर आपसे गलती से भी तार इधर उधर लग गया या टच हो गया तो पूरी लाइट फिटिंग जलने की संभावना रहती है, इसलिए आप इलेक्ट्रीशियन को बुला करके ही inverter का तार लगवाएं। अगर आप लगाएं तो बड़ी सावधानी रखें। आप हमें आर्थिक मदद भी कर सकते हैं। इसके लिए आप thanks का उपयोग कर सकते हैं और इसके साथ आप सदस्यता लेकर के भी आर्थिक मदद कर सकते हैं।